हेलो नमस्कार दोस्तों, अभी अभी मिली मौसम विभाग की जानकारी के अनुसार उत्तर प्रदेश के मौसम में अब धीरे धीरे ठंड बढ़ती जा रही है। शाम के वक्त मौसम में बदलाव देखने को मिल रहा है और रात होते ही मौसम में ठंड का एहसास हो रहा है। वहीं भारतीय मौसम विभाग आईएमडी के लखनऊ केंद्र के मुताबिक आने वाले दो दिनों में न्यूनतम तापमान में एक से दो डिग्री सेल्सियस की गिरावट देखने को मिल सकती है। यूपी में अगले छः दिनों के मौसम की बात करें तो यहाँ पे दोस्तों पश्चिमी और पूरी यूपी में मौसम शुष्क रहने वाला है। ऐसे में दोस्तों आने वाले तीन दिनों के बाद मौसम जैसा रहेगा वैसा ही बना रहने की उम्मीद है। ऐसे में आज दोस्तों यूपी के प्रमुख जिलों का कैसा रहेगा तापमान, इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो कहाँ कहाँ किन किन जिलों के अंदर मौसम ऐसा खराब रहेगा और किन किन जिलों के अंदर भयंकर ठंड पड़ेगी, पूरी की पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको एक छोटा सा काम करना होगा, जल्दी से आपको इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब करने के बाद जो पास में घंटी इसको दबाकर इस ऑल पे जरूर से क्लिक कर देना। इतना करने के बाद नीचे कमेंट में जाना, यहाँ पर अपने जिले और अपने गाँव का नाम जरूर से लिख देना, ताकि आपके गाँव में और आपके जिले में जब भी बारिश संबंधी कुछ भी गतिविधियाँ हो तो उन सब की जानकारी मैं आप तक आसानी से पहुँचा पाऊँ। तो अब बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश के सभी जिलों के मौसम की जानकारी की। तो उत्तर प्रदेश के पूर्वी तथा पश्चिमी इलाकों के ग्रामीण क्षेत्रों में दोस्तों कल सुबह से ही कोहरा छाया रहा है। कोहरे के बाद अब बढ़ने लगा है। वहीं दिन में भी दोस्तों कई इलाकों में बादल छाए रहने से दिन के तापमान में हल्की कमी दर्ज की गई है। सुबह शाम के समय गुलाबी सर्दी पड़ रही है। स्कूली बच्चे तथा सुबह के समय निकलने वाले लोग गर्म कपड़े का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। धीरे धीरे सर्दियां पूरे उत्तर प्रदेश में बढ़ने लगी हैं। मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार आगामी सात दिनों तक मौसम शुष्क बना रहेगा और अधिकतम और न्यूनतम तापमान दो डिग्री सेल्सियस की कमी दर्ज की जाएगी। वहीं दोस्तों कल उत्तर प्रदेश के मेरठ सबसे अधिक ठंडा रहा है और यहाँ का तापमान ग्यारह पॉइंट सात डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड दर्ज किया गया है। वहीं तापमान के अधिकतम तापमान की बात की जाए तो वाराणसी में सबसे अधिकतम तापमान बत्तीस पॉइंट जीरो दो डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड दर्ज किया गया है। राजधानी लखनऊ में दोस्तों सुबह सुबह कुछ स्थानों पर कोहरा छाया रहा और दिन में धुंध छाए और बादल छाए रहने की संभावना है। वहाँ अधिकतम तापमान उनतीस डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड दर्ज किया गया, जो दोस्तों सामान्य से और न्यूनतम से सोलह डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड दर्ज किया, जो सामान्य से तीन डिग्री अधिक है। वहीं मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार सुबह के समय राजधानी लखनऊ में हल्का कोहरा छाया रहा है और आसमान साफ रहेगा आज और धूप खिलेगी और न्यूनतम तापमान पंद्रह डिग्री, अधिकतम तापमान अट्ठाईस डिग्री रहने की आज संभावना है। कानपुर में न्यूनतम तापमान बारह डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड दर्ज किया गया, जो सामान्य से एक डिग्री सेल्सियस कम है। वहीं अधिकतम तापमान सत्ताईस डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जो सामान्य से एक डिग्री सेल्सियस कम है। गोरखपुर में भी दोस्तों न्यूनतम तापमान सत्रह डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड दर्ज किया गया, जो दोस्तों सामान्य से दो डिग्री अधिक है। वहीं अधिकतम तापमान तीस डिग्री रिकॉर्ड दर्ज किया गया, जो सामान्य से दो डिग्री कम है। वाराणसी में भी दोस्तों अठारह डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड दर्ज किया गया, जो सामान्य से तीन डिग्री सेल्सियस अधिक है और वहीं बत्तीस डिग्री सेल्सियस कम दर्ज किया गया है। तो वहीं मौसम वैज्ञानिक मोहम्मद दानिश ने बताया कि वो उत्तर प्रदेश की में अभी सर्दी सामान्य रहेगी और आने वाले सात दिनों तक मौसम शुष्क बना रहेगा। आने वाले सात दिनों में अधिकतम और न्यूनतम तापमान में दो डिग्री सेल्सियस तक की कमी दर्ज की जाएगी और हल्के कोहरे में वृद्धि होगी।